खुशखबरी है उन बच्चों के लिए जो मैट्रिक पास कर चुके हैं और जिनकी आयु 17 साल से ऊपर और 23 साल से कम है, तो उनके लिए सुनहरा मौका ये है कि agniveer का जो बहाली है वो पहला बहाली स्टार्ट होने वाला है 21 नवंबर से मुजफ्फरपुर में agniveer की बहाली होगी। इसमें सभी जिला के बच्चे शामिल हो सकते हैं, लेकिन डेट रखा गया है किस जिला के बच्चे कब शामिल होंगे वो मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। तो आप लोग ज़रूर ज्वाइन करें agniveer योजना, जो बहुत बेहतर योजना है और 4 साल के लिए आप गवर्नमेंट जॉब करेंगे और उसके बारे में प्रोसेस मैं वीडियो में बताने वाला हूँ। ये agniveer की बहाली 4 साल की होगी, यानी 4 साल बाद आपका रिटायरमेंट हो जाएगा। मेरे नज़रिया से देखा जाए तो ये गवर्नमेंट अच्छा काम नहीं कर रहा है युवाओं के साथ। जो युवा इतना मेहनत जी जान लगा के अपना परिश्रम करके जाते हैं अपने बहाली में, आर्मी के बहाली का सपना देखते हैं और 4 साल में गवर्नमेंट रिटायर कर देगी, ये मेरे नज़रिया से अच्छा नहीं है, गलत है। हालांकि आपको कैसा लगा आप comment करके ज़रूर बतलाइएगा ये 4 साल की बहाली। आगे समझते हैं इस वीडियो के बारे में। ये आप लोग सबसे पहले जिला की बात कर लेते हैं, किस जिला के बच्चे कब शामिल होंगे। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्या कि 21 नवंबर से 4 दिसंबर तक प्रक्रिया चलेगी, 21 नवंबर से 4 दिसंबर के बीच होगी। इसके अलावा कटिहार, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, सहरसा, सुपौल, मुंगेर, बांका, भागलपुर, खगड़िया और बेगूसराय की बहाली 7 तारीख से 20 दिसंबर के बीच हो सकती है। तो आप लोग तैयार रहिए, आपका डॉक्यूमेंट मैं बताऊंगा क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। आगे देखते हैं कि आगे हमारा दिया हुआ है मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, दरभंगा, मधुबनी, सीतामढ़ी, शिवहर, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण की बहाली 21 नवंबर से 4 दिसंबर के बीच होगी। कटिहार, मधेपुरा, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, सहरसा, सुपौल, मुंगेर, बांका, भागलपुर, खगड़िया और बेगूसराय की बहाली 7 से 21 दिसंबर के बीच होगी। वही आते हैं दानापुर राज्य के में जो जिला पड़ते हैं, बक्सर, भोजपुर, सिवान, सारण, गोपालगंज और वैशाली के युवा की बहाली, उनकी बहाली 17 से लेकर 17 से नहीं 7 से लेकर 20 दिसंबर के बीच होगी। और इनकी आयु की अगर बात करें तो 13 साल से लेकर 23 साल के बच्चे इसमें शामिल हो सकते हैं। अब आगे बात करते हैं क्या-क्या सर्टिफिकेट लगेगा। तो इसके बहाली के लिए प्रमाण पत्र आवासीय आपका लगेगा, ये शैक्षणिक लगेगा, मतलब शिक्षा कहाँ तक की है, मैट्रिक पास है। अगर मैट्रिक में आपका 33 नंबर है, 33 नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी 33 नंबर होना जरूरी है।
अगर शिक्षा में तैंतीस नंबर है, मैट्रिक में, इंटर में, कहीं भी कोई मतलब नहीं है। आवासीय, जाति, धर्म, स्कूल चरित्र प्रमाण पत्र, अविवाहित यानी आपकी शादी नहीं हुई है, वो ये सब पैन कार्ड, आपका आधार कार्ड वगैरह, बैंक अकाउंट, ये सब सब लगेगा। आप लोग सब डॉक्यूमेंट तैयार कर लें नवंबर से पहले। अब देखते हैं क्या रांची, रांची में अगर होगा बहाली तो इसमें होगा पाँच तारीख से लेकर बाईस सितंबर 2022, रांची में सितंबर में होगा। वही दानापुर की बात करते हैं तो सात से लेकर तेईस अक्टूबर के बीच होगा। गया की बात करें तो दो से लेकर पंद्रह नवंबर के बीच होगा। मुजफ्फरपुर इक्कीस नवंबर से चार दिसंबर के बीच होगा। कटिहार, कटिहार का भी जो होता है उसका केंद्र हमारा बहाली होगा मुजफ्फरपुर में ही सात से लेकर बीस दिसंबर के बीच। कुछ विशेष बातें कर लेते हैं इसके बारे में। तो ये प्रक्रिया चार साल की होगी, यानी अगर आपका बहाली हो जाता है तो चार ईयर तक आपके बहाली में आप रहेंगे और चार साल के बाद आपको रिटायरमेंट दे दी जाएगी। ये हालांकि हालांकि गवर्नमेंट ने जो काम किया है थोड़ा सा गलत काम किया है हमारे वीरों के साथ, यानी जो भी इंडियन आर्मी में जाने चाहते हैं उनके लिए थोड़ा सा गवर्नमेंट गलत कर दिया है। जो चार साल की बहाली है, चार साल बाद आपको रिटायर कर दिया जाएगा, लेकिन उन बच्चों को रिटायर किया जाएगा जैसे सौ, सौ अगर बहाली होता है तो इसमें से पच्चीस को जो सक्षम होंगे उनको परमानेंट रख लिया जाएगा और पचहत्तर का रिटायरमेंट होगा, यानी पच्चीस परसेंट ऑलरेडी रह जाएंगे और पचहत्तर परसेंट रिटायर हो जाएंगे। पचहत्तर परसेंट रिटायरमेंट के टाइम उनको कुछ पैसे दिए जाएंगे, बारह तेरह लाख रुपए जो भी है वो दिए जाएंगे, और ऐसे मिला के आप चार साल में तेईस लाख समथिंग कमा सकेंगे। उसके बाद आप चार साल बाद क्या करेंगे उससे गवर्नमेंट को कोई मतलब नहीं है, आप क्या करें क्या नहीं करें, चाहे कहीं भी जाएं, उससे गवर्नमेंट को कोई मतलब नहीं है। तो हालांकि देखा जाए तो ये चार साल का बहाली उतना बेटर बहाली नहीं है मेरे नज़रिया से। आपको कैसा लगा है ये बहाली आप comment ज़रूर करें, और साथ में आप किस ज़िला से हैं ये मुझे ज़रूर बताएं, और आपका मैट्रिक में कितना नंबर है और इंटर में कितना नंबर है। तो आज का वीडियो बनाने का यही मकसद था। अगर एक महत्वपूर्ण सूचना और है, अगर आप class tenth, class eleven, twelfth और कंपटीशन के छात्र हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो आज का वीडियो बस इतना ही था। जय हिंद दोस्तों।